नमस्कार, रोबोट्स 2.0 मैसे विसी क्लास में आपका स्वागत है जो वर्क्षिट आपकी है, 70 लिखते रहिए, लिखते रहिए, लिखते रहिए एक इंसान तब रोबोट हो जाता है जब उसकी फेलिंग्स को ध्यान में नहीं रखा जाता साथ के साथ एक साथ इतने सारे काम होते हैं कि उस पे वर्क बड़िन हो जाता है बस वो काम किये जा रहा है किये जा रहा है क्या काम कर रहा है उसे इस चीज का बिल्कुल नहीं बता है तो hello robots आपका mycbc class में फिर से स्वागत है तो चलिए इस वर्क्षीट को करना सुरू करते हैं जो आपकी वर्क्षीट है आपकी एफ वर्क्षीट नमबर 70 ठीक है दिनांग 26, 12, 2020 समाजी विज्ञान 3 से 5 अंक वाले प्रशन है बच्चो थोड़े से जो प्रशन होंगे वो आपको बड़े लिखने होंगे मतलब इतने सारे आपको प्रशन लिखने हैं जो 3 से 5 अंक वाले हैं कुछ तो ऐसे प्रशन है जो आपके वर्क्षीट में आये नहीं है फिर भी आपके रिवीजन के दायरे के अंदर आ रही है अगर आप देखेंगे ठीक है कौशन नमबर तीसरा आपने देखा है हेलमूट को क्या समझ नहीं आया था क्या हेलमूट अभी तक आपने वर्क्षीट में पढ़ा बच्चों मेरे पास यह सारी आपकी वर्क्षीट है वर्क्षीट 43 से लेके जर्म उसके उदय से लेके और मृत्यू तक ठीक है 48 तक है हमारे पास लेकिन कहीं पे हलमूट नाम का बच्चा आया ही नहीं लेकिन आपको वर्क्षीट में रिवीजन में करना है रिवीजन का मतलब होता है जो चीज़ आपने पढ़ रखी होती है उसे रिवाइस किया जाता है लेकिन यह नहीं चीज़ है लेकिन फिर में मैं आपको बताऊंगा हेटलर और ग्योबल्स ने सन 1925 में आत्मत्या क्यों की गई थी आपने अभी तक वर्क्षीट में ग्योबल्स पढ़ा की नहीं पढ़ा मुझे तो नहीं पढ़ा चला और इसने आत्मत्या की थी ये भी आपके वर्क्षीट में अभी तक नहीं आया है और आत्मत्या क्यों की थी ये भी आपके वर्क्षीट में नहीं था लेकिन नहीं प्यारे बच्चों रिवीजन के दारे में चल रहा है तो आपको ये सारे आंसर लिखने पड़ेंगे और मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा भी वर्षिट बड़ी है इस वज़े से आगी पीछे की बात नहीं करते हुए सीधे हम वर्षिट के दे सुरू करते कोशन नमबर एक दोसरे विश्व युद्ध के साय में जर्मनी ने क्या नरसंगहार किये कितना मदलब उसने नरसंगहार वह है न मुच्चों मुच्छ था वह सारे अलकटों को मार रहा था तो क्या किया था प्रस नमबर फर्स्ट का जो आंसर इस परकार से लिखेंगे इस नरसंगहार के तहत युरोप में रहने वाले कुछ खास नसल के लोगों को सामूहिक रूप से मारा जाने लगा इस युद्ध में मारे गए लोगों में 60 लाक यहुदी, 2 लाक जिपसी और 10 लाक पॉलेंड के नागरिक थे पॉइंट नमबर 3, मानसिक, मानसिक जो दिमाग से वा सारे रूप से अपंग घोशित किये गए, 70,000 जर्मन नागरिक भी मार ढाले गए, हिटलर ने ऐसी कुरूरता वहाँ पे की थी नरसंगहार किया था कोशन नमबर 2, हिटलर और ग्योबल्स नेशन 1945 में आत्म हत्या क्यों की थी? देखरो बच्चो इतना हलकट था, हिटलर जो अपने आपको हिटलू मंस पता नहीं क्या हिलू-लू-लू समझता था, लाश्न मुझने क्या की आत्म हत्या काम ही ऐसा कर रहा था हलकट? तो कोशन नमबर 2 का इस परकार से आप आंसर लिख सकते हैं, अपनी क्रूरता से दुनिया भर में डर का माहल पैदा करने वाला हिटलर हार से इतनी बुरी तरह तूट गया कि फेवी क्यूक से नहीं चपकाया गया फिर उसे, ठीक है? इतनी बुरी से तूट गया कि उसने ख खुद को बंकर में बंद कर लिया और पकड़े जाने के डर से उसने गोली मार कर आत्महत्या कर ली, पिचारा खुद मारा गया, मतलब आत्महत्या कर ली कितनी किनोनी हरकत की थी, दुनिया पर राज करने वाला, दूसरा विश्विद को सुरू करने वाला व्यक्ती, आत्म द्वारा आत्म हत्या करने के अगले दीन ग्योबल्स और उनकी पतनी ने अपने च्छा बच्चों इनके भी च्छा च्छा बच्चे थे वाई च्छा बच्चों को जर दे दिया और फिर खुद को माल डाला ठीकि सीदी जिबात उनको डर था अगर यह पकड़े सीन क्या है अ आपको प्यारे बच्चे बताओं तो थोटी सी छोटी सी खानी थी आपको तीन नमबर खिसाब से इस परकार से लिख देना है इसके जो पिता थे वो डॉक्टर थे हेलमुट के 1945 में हिटलर ने आत्महत्या करने के बाद हेलमुट के माता पिता आपस में बात कर रहे थे कि उनके पूरे परिवार को खत्म कर देना चाहिए ठीक है पुतने मनलब यह आपस में बात कर रहे कि हमें अपने पूरे परिवार को खत्म कर देना चाहिए या अकेला आत्महत्या कर लेनी चाहिए हेलमूट के पिता बोल रहा है एक दिन हेलमूट के पिता अपने दफ्तर के अंदर खुद को गोली मार ले हेलमूट के दिमाग पर इसका गहरा सदमा पहुचा उसने अगले नौ साल तक घर से एक निवाला भी नहीं खाया उसे डर सताता रहा कि कहीं उसकी माँ उसे कहीं जहर ना दे दे लाशन में मेंट पॉइंट अप यहां समझ जाएंगे हेलमूट को शायद समझ में ना आया हो लेकिन हकीकत में यह है कि उसके पिता नाच्सी थे वे एडॉफ हिटलर के कटर समर्थक थे ठीक है यही एक रिजन था कि उसको यही चीज नहीं समझ में आया थी मतलब ऐसा हुआ क्यों और उसे यह भी डरता कहीं उसकी माँ से मतलब की जहर दे के मार ना दे क्यों क्यों जब जर्मनी हार गया ना पूरी दर से लोग बॉखला आ गये थे और लोग तो यह हैलमुट की कच्छोटी से कहानी थी चान नमबर पे आते हैं वार्सराय की शांती संधिक क्या थी इस संधिक के बारे में अपने विचार लिखिए ठीक आंसर में लिख दूँगा लेकिन अगर आप वर्क सीट 43 देखेंगे 43 में आप ही देखें वार्सराय की संधी की कठोर शर्ते क्या थी इसे अपमाजनक क्यों कहा गया ठीक है इस परकार से आप बना के लिख सकते हैं कोशन नमबर 3 भी है आप पहले भी लिख चुके हैं तो यहां भी कोशन नमबर 4 है लेकिन तो यह है इस युद्ध के लिए जनमनी को चिम में दाठ ठहराया गया अपने सारे उपनी वे छोड़ने पड़े कोईले के भंडार भंडार डांस को देने पड़े चै अरब पॉंड का जुरुमाना पड़ गया जर्मन सेना पर अंकुष लगाया गया कुछ ऐसी संदिया थी और पॉंट नमबर चै में लिखेंगे ठीक है चार इहां पर खतम होता है और इसके वाज़ पे और चै नमबर पे खनी संसाधनों को मित्र राष्टों ने आपस में बाट लिया क्यादी मैं उस समय जर्मन नाकरिक होता तो मुझे भी वाजराय की संधी अपमाजनक लगती क्योंकि इस संधी के नाम पर जर्मनी के साथ बड़ी नाइंसाफी होई थी तो अपनी विचार के इसाप से इस परकार लिख देंगी कौशन नमबर चार का इस परकार से आंसर हो विश्वयुद्ध ने यूरोप्य समाज और राजनेतिक व्यवस्ता पर अपनी गहरी छाप किस परकार छोड़ी प्रथम विश्वयुद्ध ने ठीक आपको यह समाजिक और राजनेतिक व्यवस्ता के अंदर बताना है ठीक है आर्थिक आर्थिक वाला नहीं है क्यों काफ को आप नागरिकों के मुकाबले जाद सम्मान दिया जाने लगा दूसरा राजनेता और प्रचारक इस बात पर जोड़ देने लगे कि पुर्सों को अक्रामक ताकतवर और मर्दाना गुड़ोवला होना चाहिए पॉइंट नमबर तीन आक्रामक फोजी प्रचार और राष्ट्र सम्मान वा प्रतिष्ठा के सामने बाकी सारी चीजों का महत्व कम हो गया ठीक है ये है सिर्थी से बात लड़ाई जगड़ा होते तो इस टाइम बे फोजीों की जो वैल्यू थी काफी बढ़ गई थी प्रश प्रश्ण नमबर चे आंसर चे लिखेंगे इस पार्ट किट्स लीग जर्मन की एक राजनीतिक पार्टी थी इस पार्ट किट को किष्टो को किष्टो ने जर्मनी की कम्यूनिस्ट पार्टी की निव डाली याद रखना कम्यूनिस्ट पार्टी की निव इस ही ने डाली थी और इसके बाद कम्युनिस्ट और समाजवाद एक दूसरे से कटर दुश्मन हो गए और हिटलर के खिलाप कभी भी साजा मोर्चा नहीं कोल सके ठीक आपको लगा ये पहले भी आप नई पड़ नया नहीं है वर्क्षिट 44 में अगर देखेंगे तो ये रहा इसके बाद कम्युनिस्ट सामेवादी और समाजवादी एक दूसरे के कटर दुश्मन हो गए और हिटलर के खिलाप कभी भी साजा मोर्चा नहीं खोल सके करांतिकारी और उग्रोग अगर आप और बढ़ाग लिखना है सकता है तो यहां से लिख लेगे अगरा अचिये के बाद जर्मनी की अर्थवस्था पर क्या बदलाव आया अब देखेंगे रूर इलाके क्या था प्रेश नमबर साथ तो साथ का आंसार इस परकार से लिखते ना नीचे आठी है साथ का इस परकार से आखिरकार 1923 में जर्मनी ने कर्ज और हरजाना देने से इंका करती है हाथ खड़ा के लिए भाई या अमारे पास नहीं है यह रूपया नहीं है इसके जवाब में फ्रांसेसियों ने जर्मन के मुख्य अध्योकिक इलाके को इलाके रूर पर कबजा कर लिया यह जर्मनी के विशाल कोईला भंडार यही रूर इलाका जो है यही है यह ज जोल भंडार लगबक समाप्त हो गए इसके जवाब में जर्मन सरकार ने बड़े पैमाने पर मुद्रा चापती उसकी मुद्रा मार्क का मुल्य तेजी से गिनने लगा जैसे यहां रूपया होता है वह मार्क था एक डॉलर में खरबो मार्क मिलने लगे जरूरी चीजों की जो कीमते हैं वो आसमान चुने लगी अती मुद्रा इस्विती की इस्थिती बन गई बच नमर साथ इसने साथ में देखेंगे तो यही है उसने अर्थवस्ता पर क्या बदलाव डाला काफी बुरा परभाव डाला था वच्चो ठीक है इसके क्या हुआ इसने पैसी पैसे चापने शुरू कर दिया कि इसने पैसे चापनेगे सब्स सही हो जाग लेकिन ऐसा नहीं हुआ ठीक है आगे पढ़ते हैं आर्थिक संकट क्या है इसका जर्मनी पर क्या प्रभाव पड़ा प्रश नमबर आर्थ आर्थिक संकट क्या है देखेंगे जो आर्थ है इस पेज पर लिखा गया था आपका ठीक है यह जड़ी के आप बाठवा यह इस परिकार से आएगा ठीक है थोड़े से बड़े-बड़े कोशिन बच्चों लिखने पड़ेंगे ठीक है क्योंकि तीन से पांस नमबर जर्मनी ने पहला विश्युद मोटे तोर पर कर्ज लेकर प्लाट बना रहे हैं प्लोड खरीद ले और यह बाई साब यूद्य के बाद तो उसे सवर्ण मुद्रा में हर जाना भी भरना पड़ा इस दौरे फौज में जर्मन के स्वर्ण भंडार जो स्वर्ण भंडार होना चाहिए थे ठीक है जो इस पीक करा तो कुछ और लिक ले फ्रांसेंसीयों ने जर्मनी के मुख्य औदयोगी इलाके रूर पर कबजा कर लिया यह जर्मन की विशाल कोईला भंडार वाला इलाका था यह पिछले वाला ही है जो कुछ नमर साथ में लिखा था यह और याद भी हो जाएगा जर्मनी के सुट भंडा लगबग समाप्त ह गए इसके जवाब में जर्मन सरकार ने बड़े पैमाने पर मुद्रा चाप दी उसकी मुद्रा मार का मुल तेजी से किरने लगा इस संकट को बाद में अती मुद्रा इस्विती का नाम दिया गया जब कीमते बेहिसाब बढ़ जाती है बेहिसाब बढ़ जाती है तो इस इस् चाप दी, उसकी मुद्रा मार्क का मुल तेजी से गिरने लगा, एक डॉलर में खर्बो, यहां दो फिर वही आगे न, खर्बो, खर्बो होना चाहिए थे, मैंने वही से लिखा है, खर्बो मार्क मिले लगे, जरूरी चीजों की जो कीमते आसमान चुने लगी, अती मुर्दा पैसे नहीं तो पैसे चापने लगे, पैसे चापने में इस्तिती और खराब होगी वहां पे, ठीक, तो चलिए आगे हम पढ़ना शुरू करते हैं, प्रशन नमबर 9, प्रशन नमबर 9 पढ़ेंगे, हिटलर की वो विशेस्ताय लिखिये, जो उस समय जर्मनी की लोगों को पसंदागी आये है, स्यर्मनी के लोगों किस टाइम पर हिटलर लग रहा था, फूफा उनका जी लग रहा था, फूफा जी आगे, फूफा जी आगे, चलो चलो जीता देते हैं, तो हिटलर के बाद क्या हुआ था, कोशन नमबर 9, हिटलर एक जबर्जस्त वक्ता था, खास वह अपने चौसीले भाषण में कई प्रकार के वादे करता था, जैसे मैंने अपने पिछली वीडियो में आपको कई बार दिखा भी रखा है, ठीक, अगर आप भूल रहे हों अगर इस वीडियो को देखने, हिटलर को अगर आपको देखना है, तो मैंने अपनी स्टार्ट वीडियो में लेगा रखा, वर्क्षीट 45 देखे को, तो मैंने उसमें हिटलर की मनत थोपड़ा लगा रखा है, कापी ही ही हूं, कर रहा होगा, अब देखको नाजी परचार में हिटलर जब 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 सबकता था, ठीक, वर्क्षीट 45 आप देखोगे, तो मैंने इसी के मज सरकार की नीतियों का सरकार की नें सरकार की नीतियों का किसी भी पार्टी का पिशलगू मा बने ऊap टियान रखना किसी पार्ट यह नब दिया था यहां पर कंड मतलब कि बेड़ गयता है सोविय संग से और मुगी खाली और अलाश्ट में आत्मत्या करनी पड़ी तो बहुत गल्तियां कईयों से हो जाती है इसी वज़े से किसी का विश्लब गुनव बने आप अपने सोच विचार से चले तो ती नमबर किया या छवी उस समाज को अच्छी लगती थी जिसका प्रतिष्था और कर्व का अहसास चकनाचूर हो चुका था क्योंकि पहले यार रो चुके तो इनको लगा या हिटलर आयब सब तो हमारा काम बनी गया ठीक है किसी को अगर और चीजिस में समझनी होगी तो आप यहां हिटलर ने अपनी ताना शाहि के स्थापना के लिए क्या क्या किया इसका आंसर दो पेज में है ठीक है पेज नमबर दस आंसा नमबर दस यह रहा और इसका थोड़ा सईसा यह रहा ठीक है तो इस प्रकार से लिखना कहीं कोई लिख नग रूच कर दिया अगनी अध्ध्य देश के जरी अभिव्यक्ति प्रेश और नागरिक अधिकारों के अनशितकाल के लिए निलंबित कर दिया मतब कोई भी कुछ भी नहीं चापेगा समझ में आया समाज को नियंत्रित और व्यवस्तित करने के लिए विशेश निगरानी और सुरक्षा दस्ते कठित किये गए पहले से मौझूद हरी वर्दी वाली वर्दी पुलिस और स्ट्रॉम पर के अलावा गेश तो एस एस अपराद नियंत्रन पुलिस और सुरक्षा सेवा का भी गठन किया गया पॉइंट नमर तीन इसे बेहिसाब अधिकार दिये गये थे जो इसनों भी गठन किया था किसी को भी यातना गरह में भेजा जाता था यातना मतलब जहां पर उनको कष्ट या जाता था ठीक है प्राश्च नमर दस का आप इस परकार से आंसर लिख सकते हैं ठीक है तो यहां पर दो पेज में थे पता निपना गया प्रशूद देता यह विचार यह बच्छा तो अ समाज को नियंत्रित प्विस्तित करने के लिए विशेश निगरानी और सुरच्छा दस्ते गठित किये गए पहले से मौझूद हरी वर्दित हरी पुलिश ठीक है तो कहने के मतब यह चीज़ आपको यह इस लिखने और चीज़ अगर पढ़ना हो चीज़ समझ नहीं हो तो व कामियाबिया मिली सोरी वाई सब बहुत अच्छे कामियाबिया भी ले रहे रहे हिटलर अरे बहुत मज़े भी लिए कभी तो उन्त में आत्मात्या करके मरा प्रश्ण नंबर 11 का आंसर इस प्रकार से लिख देना है 1933 में हिटलर ने लीग ओफ नेशन से पल्ला जाड़ ल चोकोस्वाकालिया पाकिया सब का धासू नाम है 1949 में उसने पॉलेंड पर हमला कर दिया जर्मन ने इटली और जपान के साथ एक त्रीपच्छी संधी भी की थी यह उसकी कुछ उपलब्दियां थी कामियाबियां थी प्रश्ण नंबर 11 समापत होता है प्रश्ण नंबर 12 क हिटलार की एक एतियासिक भूल क्यों थी तब भुबा जी कि यह भूल किस परकार से थी हालकट की प्रश्ण नंबर 12 परकार से लिखते हैं हिटलर की सेनाओं को फ्रांस और सोव्या संग दोनों मोर्चे पर एक साथ युद्ध करना पड़ रहा था इसे दोनों साथ सेनाओ को लगना पड़ रहा था वेभूफ को हैं हिटलर की सेना सोवेयस संग के भगौलिक स्थिती से अच्छी तरह परीचित नहीं थी क्योंकि वहां का जो मौसम था वहां के कैसे लोग हैं इस्थिति भौगौलिक मतब ठीक हैं नहीं पता थी पाड़ खाई हैं जरना ना दी है ऐसी कुछ नहीं पता था और तीसरा ये थी इस वज़े से हारिस की सेना हिटलर की सेना को पर्यात्त मात्रा में गोला वारुद मौजूद नहीं था पर्यात्त मात्रा उसके पास सैनिक भी नहीं थे उस टाइम पे क्योंकि दो जगा युद्ध कर रहे थे और इसका जो सामिल हुआ तो दो व्यक्ति लड़ रहे हैं और भाई सब आगे हम भी लड़ाइगा हम भी हम भी मेर को भी मेर को ले लो लड़ाई में अमेरिका ठीक है इसको लिखेंग कैसे प्रश्न नमर 13 ना जब जापान ने हिटलर को समर्थन दिया और जापान ने 1941 में पर हारबर प तो अमेरिका भी दूसरे विश्व युद्य में कूद पड़ां पास यह हम को तुम ठीक हम मतलब हमको मारें हम यह समान बेजने काम करता था दोनों वेक्ति कोई समान बेजता था हमको तुम मारें तो भाईया जब यह उतर गया अमेरिका 1941 में और यह युद 1945 में हिटलर की पराजय और अमेरिका ने क्या कर दिया और जपान के हिरोशीमा शहर पर एक नागा साकी भी था पर अमेरिकी परमाडू बं गिराने से इस खेल को समाप्त कर दिया ठीक है खेल ले यार बहुत ब्योड़ा यह वर्ड था ठीक है वर्ड वर्ड था तो इस वागर आपको यहां से बहुत सब्सक्राइब जब जापान ने हिट्लर को समर्थन दिया तब अमेरिकी ठीकान उपर बंबारी का निशाना बनाया तो अमेरिका भी दूसरे विश्युद में खूद पड़ा इसी विद्युद के में हेंटर की पराजय और जापान की रोशिया समर पर परमाणु बंग गिरा दिये गए और इनका धपा हो गया खेल समाप्त हो गया चलो अब डाइन किसकी है वर्ल्ड अबॉर्ड तीसरे में देखते हैं भाईया ना हो तो यह अच्छा है प्रस्ट नमबर 14 14 हिटलर का विस् पर आधा इससा यहां पर पांच में पेज पर आगया नहीं वाला इस परकार से आपको लिखना होगा हिटलर जर्मन की सिमाओं को फैलाना चाहता था यह ज्यादा इलाकों पर कबजा करना जरूरी है इससे मात्र देश का छेत्रफल भी बढ़ेगा और नई इलाकों में जा जर्मन राष्ट के लिए संसाधन और बेहिसाब शक्ति कठा की जा सकती है वेकिन कुछ भी हो यार इसने जर्मनी के लिए देश भक्ती देख्यो यारी इस हलकट की देश भक्ती देखो तुम लेकिन कई-कई नरक में भी पहुचाया इसने ठीक है तो 14 का अंसर इस परकार स समाज क्या था ठीक है तो निली पीली वाले आखो वाले यही था ना तो निली आखो वाले कहा हो तुम पहले आपका वर्क्षिट देखा देता हूं ठीक है 47 में इस दिखा गया नासी विश्विदिष्ट्री कोड इस दिश्ट्री में बराबर नहीं थे नजरिये में ब्लाइंड नीली आखों वाले जिल मिलाखी वालो यहीदियों से दूर रखा गया था ठीक है कहने जो भी आप वर्क्षिट पटर है वर्क्षिट 47 का मैंने हेल्प लेकिन यहां से लिखा हुआ है तो प्रेश्ट नमबर 12 में क्या लिखेंगे जो हिटलर था सभी समाज बराबर नहीं थे इस नजरिये में ब्लाइंड नीली नील से जीली आखों वाले डार्डिक जर्मन आरे सबसे उप के बीच विवाह और संबंधों पर पाबंदी लगा दी गई थी ठीक है तो इस परकार से प्रसंतपंद्र का आंसर हो जाएगा आपका उसके बास 16 पर आते हैं नासी जर्मनी में वांचित कौन-कौन थे और उनका क्या हाल हुआ जैसे कि आपको पता है कोश्ट नमबर अच पउसते ही ठीक है ये को नाथूँ थोड़ी ना अच्य नाचोओं नाचोओं थाुआ ठीक है नासीओं नाचोओं ने शुध्ध जर्मन के विशिष्ट नस्ली समुदाय की स्थापना के सपने को पूरा करना शुरू कर दिया सबसे पहले इन्होंने विस्तार जर्मन समराज में मौजूद उन समाजों या नसलों को खत्म करना शुरू कर दिया जिसे ये वांचित मानते थे जिसमें यहुदी, जिपसियों, अश्वेद, रोसी और पॉलिश सामिलते नाश्री सुद्ध और स्वास्थ नार्डिक आर्यो का समाज बनाना चाहते थे, इसके अलावा जितने भी नसल थे वे वांचित, स्वरी अवांचित कहते थे, उसे वांचित, अवांचित कहते थे, अवांचित है बच्चों, और लगा हुआ है, ठीक है, तो प्रस्ट नंबर 16 होगा, 17 पर आ जाते हैं, नाचियों का नसली कलपना लोग क्या था, कलपना चाहले हागी थे, हापी नहीं, का अशी अच्छी होथी, महीना, नाचियों का, नाचियों का नसली कलपना लोग क्या थे, वो नाचियों को मांशीत कтора ने भी नाज़िक, अवांचित लोग ऐसे हैं, नीली जैली से आख्वाले हैं, 不是 सब प्रिकार से दुबारा से लिख दिना है ठीक है उनका मनना था कि समाज बराब नहीं है वे शुद्ध और स्वास्त नार्डिक आर्लियों का समाज होना चाहिए इस नजरिये में ब्लाइंड नेली आखो वाले नार्डिक जर्मन आर सबसे उपर और यहुदी सबसे निचले पा आता हूं और लिखता कुछ हो रहे है या क्या बात है कि अनुसार समाज में सबसे ताकतवर है वो जिंदा रहेगी कम जो नसले खत्म हो जाएगी कुछ नमबर सत्रक आंसर इस परकार सो जाएगा आपको सत्रक बाद आ जाते हैं अठारा ठीक है तो वीडियो बहुत लंब्बी होती चली जा रही है नाजी जर्मनी में युवाओं की क्या इस्तिती थी तो ठीक है मैं आपकी बार वर्शुट नहीं दिखा हुए है पहले बचो डायक इसका आंसर लिख लेते हैं इसका आंसर आप नमक्ता की भावना पैदा की जाती थी हिटलर का मानना था कि मुक्यबाज का प्रेक्षन बच्चों को फॉलाती दिलवाला बनाता है पॉइंट नमबर ती ठीक है उपर से दोनों हो गए फिर इसको उपर करते हैं पॉइंट नमबर तीन इस प्रकार से पढ़ेंगे ठीक है पॉइंट नमबर चार संगठनों में युद्ध की उपासना अक्रमक्ता पहिंसा लोकतंतर की निंदा देख रहे हो लोकतंतर की निंदा साई पॉइंट आगे और जिपसियों वह अन्य अवांचित से घ्रा का सबक सिखाते थे 18 साल की उम्र में वे लेबर सर्वीस में भी सामिल हो जाते थे आगे पढ़ना है अठारिकबत 19 मातरित्व के बारे में हिडलर की क्या सोच थी मातरित्व के बारे में 19 लिखेंगे किस प्रकार से यह इसके अनुसार महिलाओं पूर्सो से भिन और कमतर होती हैं लड़कियों को कहा जाता था कि उनका फर्ज एक अच्छी मा बनना है शुद्य आरक्तवारी बच्चों को जन्म देना और उनका पारन पोशन करना नसलिकी सुद्धता है बनाए रखें ठीक है तो प्रश नमबर 20 पर आज आते हैं नसी शाषन ने भासा और मेडिया का किस परकार परियोग किया भासा मेडिया को देनों बिलकुल काफी अच्छी तरह से परियोग किया था अगर मैं आपको यह दिखाओं तो आओ यह रहाँ वर्शी नमबर दिखा देता हूं यह 48 में ठी तो आपको और डीटेल्स मिल जाएगी ठीक है मैं तो थोड़ा चोटा करके लिखूंगा लेकिन अगर्शी अब बार तालीस सच करोगे तो इसको और डीटेल्स मिल जाएगी आपको ठीक है फिलालम इसकाम आंसर पड़ते हैं ठीक है उनली 20 वां बीसमा ठीक है बीसमा यह बीसमा इस प्रचान से ठीक है तो पीसमे का अंसर इस प्रचान से अपको हो जाएगा ठीक है नाच्यों ने अपने धुमाधर परचार के जरी हिटलर को एक मसीहा एक रक्षक और एक अवतारी के रूप में पेश किया दस्तावेजों में हत्या या मौत जैसे सब्द का इस् जाता था गैस चेंबरों को संक्रवन मुक्त छेत्र कहा जाता था वहां के लोग दुनिया की नाच्यों नजरों से देखने लगे यह सब मेडिया के रोल के वज़े से हुआ था होने लगे और उनकी भावना को नाच्यों सब्दावली में ही व्यक्त करने लगे उन्होंने लगने लगा यही ववस्ता सबका कल्यान करेगी ठीक है ? तो 20 में कहो जाता है और 21 मा आ जाता है नासी जर्मन में माध्वन्स क्या था ? यही जो कतले आम हुआ था प्यारे बच्चो सामोई कतले आम को महाध्वन्स कहा जाता है इस कतले आतमे हिटला ने यहुदियों के आमानवता जैसा वहवार किया था, यहुदियों को गैस चेमबर में ले जाकर मारा जाता था, गैर कानूनी इलाके से लोगों को गिफतार किया जाता था और उनकी हत्या कर दी जाती थी, खासकर जो यहुदि हुआ करते थे, ठीक है, प्रश्ण नमबर 20 और 21 यहां पर आपका समाप्त हो जाता है तो मेरे प्यारे रोबोट्स जल्दी से इस प्रश्णों को कर लिजिए क्योंकि अब नेक्स्ट वर्क्षीट आएगी अपकी बार जो जिंगा लाल जिंगा लाल वह आता है ना हरे जो लाल कपड़े पैन के टोप तो मेरे वर्क्षीट कर दो बाकी देख लेंगे हम तो ठीक है यह था लाश में कुछ ऐसा ही था सीरियस मत हो यह मस रही है खुश रही है खुश रहे के काम करेंगे तो आपको टेंशन फ्री हो के काम करना है क्योंकि माइंड आपको अफ्रेस रहेगा तो आप अच्छा-च अच्छा सोचेंगे और अच्छा-च्छा काम करेंगे तो चलिए मिलते हैं माई सबसी क्लास के अगली वीडियो में तब तक के लिए चैहन चैबारत